आगामी विधानसभा चुनावों में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी बड़ा राजनीतिक धमाका करने जा रही है। इसके लिए अभी से समान विचारधारा वाले संगठनों और राजनीतिक दलों से तालमेल शुरू हो चुका है। सोमवार को ये बात हमीरपुर में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष रविंद्र डोगरा ने कही। उन्होंने बताया कि उनकी पार्टी से प्रदेश के कई संगठन और राजनीतिक पार्टियों के सदस्य संपर्क में हैं। इन सभी को एक मंच पर एकत्रित करके प्रदेश के लोगों को एक नया विकल्प दिया जाएगा। इस मौके पर आज़ाद हिंद क्रांति मंच के प्रदेश प्रवक्ता व संयोजक captain Balak Ram Sharma, all India forward bloc के J J Singh, all India forward bloc के प्रदेश महासचिव हेतराम शर्मा, राष्ट्रीय संरक्षक स्वाभिमान पार्टी के राष्ट्रीय संरक्षक स्वामी राम मोहन दास, स्वाभिमान पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बलदेव सूद, स्वाभिमान पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर के एल शर्मा और राष्ट्रवादी कांग्रेस के प्रदेश महासचिव लवकेश कुमार मौजूद रहे। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष रविंद्र सिंह डोगरा ने कहा कि सभी संगठनों के साथ मिलकर भविष्य की योजनाओं पर विचार किया गया। आगामी दिनों में कुछ और संगठनों को साथ मिलाया जाएगा, उनसे भी बात की जाएगी। उन्होंने कहा कि अगले महीने बैठक का आयोजन किया जाएगा, जिसमें कुछ और संगठन हिस्सा लेंगे। इस थर्ड फ्रंट का क्या नाम होगा, कौन संयोजक होगा, इसकी भूमिका बाद में तय की जाएगी। उन्होंने कहा कि आगामी दिनों में होने वाली बैठकों में सभी रूपरेखाएँ तैयार की जाएँगी और एक एजेंडा भी तैयार किया जाएगा।
सवाल किया कि आज गठबंधन हुआ है तो पहले मैं ये क्लियर कर दूँ कि अभी गठबंधन नहीं हुआ। अभी गठबंधन के विषय पे एक हमने चर्चा रखी है कि क्या हम सभी पार्टियाँ और सामाजिक मंच 2022 के विधानसभा के लिए एक साथ मिलकर काम कर सकते हैं। इसके लिए हमने कल काफ़ी वैचारिक मंथन किया, उसमें से हमारे काफ़ी विचार एक दूसरे से मिले और हम ये समझते हैं कि भविष्य में हम इस ओर जा सकते हैं। इसके लिए हमारे साथ all India forward bloc, Swabhiman party, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी से मैं और मेरे पार्टी के सभी सहयोगी तथा आज़ाद हिंद क्रांति मंच जो है हमीरपुर में आज इकट्ठा हुए हैं और वो सभी का ये मत है कि आज हमने इस प्रयास को आगे ले जाने का जो एक छोटा सा प्रोग्राम रखा है वो लोगों के माध्यम तक जाए, ताकि आगे और कोई लोग अगर 2022 की व्यवस्था परिवर्तन के लिए हमारे साथ आना चाहे तो वो हमारे साथ आ सकता है। तो इसलिए हुआ कि ऑलरेडी राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी ने राष्ट्रीय स्तर पे गठबंधन कई पार्टियों से किया हुआ है, तो पार्टी स्तर पे जब हमारी बात हुई तो माननीय पवार साहब का मेरे को ये कहना था कि जो डिसीजन आप लेना चाहेंगे पार्टी उसमें आपके साथ है। तो मैंने एक कोशिश करी कि साझा विचार के तहत सब लोगों को आमंत्रित किया, वो लोग आए और उन्होंने बोला कि भविष्य की योजनाओं पर चर्चा करते हैं। यदि हम सब लोगों की चर्चाओं में सार्थक परिणाम निकले तो आगे गठबंधन संभव होगा। अभी हमारे साथ कुछ साथियों ने और जुड़ना था, वो आज आए नहीं हैं, तो अगले महीने एक और मीटिंग होगी, फिर चर्चाओं का दौर चलेगा। तो एक दो महीने में मंथन करके ये बात आ जाएगा। उस दिन फिर आपको पूरी संयुक्त मोर्चा की जो गठबंधन की नीति है और जो उसके कार्य हैं वो आपको बता दिए जाएंगे, एक नाम मिल जाएगा। जैसे कि अभी एक मीडिया पर्सन ने पूछा था कि संयोजक कौन है, ये सब चीज़ें कौन है, तो वो सब उस समय निर्धारित होगा और वो आपको बता देंगे हम लोग।
आपको बता दें कि चुनावी साल में सियासी सरगर्मियां प्रदेश में बढ़ जाती हैं। आमतौर पर भाजपा और कांग्रेस में ही चुनावी टक्कर हिमाचल में देखने को मिलती है। अभी तक कोई मजबूत थर्ड फ्रंट सामने नहीं आ पाया है, लेकिन अब विभिन्न छोटे-छोटे संगठनों का एकजुट होकर भविष्य में कई संभावनाओं को मौका दे रहा है।